Hello Class Fired Hindi Third Language Class में आप सबका स्वागत है तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम बिना मात्रा के चार अक्षरों वाले शब्ड पढ़ेंगे तो यह जो मैं आज आपको पढ़ाऊंगे जो यह आप अपनी क्लास्वर कॉपी में लिखेंगे इसको आप दो बार लिखेंगे क्लास्वर कॉपी में ठीक है? देखो, क्या लिखाएंगे आपर? चार अक्षर देखो कटहल कठल ठीक है? चार अक्षर हो गए देखो कठल मतलब जैक फ्रूट तम तम मतलब घोड़ा गाड़ी उपवन, उपवन मतलब बाग बगीचा कसरत, कसरत मतलब एक्सरसाइज माखमाल, मखमल, मखमल मतलब वेलवेट जो मुलायं कपड़ा आता है ने वेलवेट वही पनघट, पनघट मतलब वेट बचपन मतलब पता है सबको चाइड़ोड मातलब मतलब मीनिंग शरबत शरबत जूस खटमल, मतलब कीड़ा कीड़ा कौन सा कीड़ा? बेट बग ठीक है बच्चों? तो ये आ गए हमारे चार अक्षरों वाले शरब तो इसको आपने अपनी क्लास्टर कॉपी में दो बार लेखना है ठीक है? और आपका होमवक क्या है? आपका होमवक है ये आपकी बुक देखो बच्चों पेज नमबर टैन ये जो आपकी बुक है क्लास फाइब देखो आपकी बुक है पेज नमबर टैन में जो यहाँ पर दिया हुआ है ना चार अक्षर वाले शब्द आपको सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं है जो चार अक्षर वाले शब्द है उसी को आप तीन बार लिखेंगे ठीक है तो क्लास फाइब आप दो बार लिखेंगे होमवक पेज नमबर टैन में जो यह है चार शब्द है जो आप वही लिखेंगे सिर्फ तीन बार ठीक है जैसे हो गये आपका अचकन, अजगर, बरतन, अदरक, परवल, भगदर, बरगद, उपवन, शलगम, नटखट तो यहां पे भी जो है देखो नीचे यहां से जो जो चार अक्षर वाले शब्द है आपको सबी लिखने है ठीक है बच्चों तो आज की क्लास नहीं समाप्त होती है धन्यवाद